पहलपूरा के पास एक बम डिस्कोट की धड़ना पर्दिवीदित होई थी अपू मलिक है दीप नगर थाना की पुलिस ने 421 पुरिया ड्रक्स के साथ दो तसकरों को गिरफतार कर लिया है पुलिस प्रामर ड्रक्स को ब्राउन शुगर जैसा बता रही है गरफतार बदमाशों में एक नवालिक है सदर डियस्पी डॉक्टर सुवली नुमारी ने बताया कि पुलिस को सूचना मिली कि कुछ बदमाश ड्रक्स लेकर बिहार शरीफ आ रहे हैं गुपत सूचना पर पुलिस ने बियावानी गाओं के पास गारियों की जाच की इस दोरान दो बाइक को आते देखा गया पुलिस को देखकर बाइक पर बैठे बदमाश भाग निकले पुलिस ने दोनों बाइकों के चालक को दबोच लिया तलासी लेने पर 421 पुरिया बरामत की गई साठोपूर गौ निवासी आलोग कुमार वो एक को पकड़ा गया नलंगा से आशीश कुमार की रिपॉर्ट सूचना प्राप्त होई थी कि जो ड्रक्स नार्कोटिक ड्रक्स ड्रॉन सुगर हैं वो शाहर के तरफ बाइक से लाय जा रहा है बीपनेगा थाना अध्यक्ष के द्वारा सगन वहान चेकिंग प्रारम किया गया और बाड़े तारिक को साम में बियावानी के पास दो मोटर सैकिल पर यूखों को रोका गया और सगन तलाशी ले गयी तो 431 पुरिया ब्राउन सुगर जैसा मादक पदार्स है वो उन्हों के पास से बरामद हुआ है एक विद्विरुद बालक है और एक आलोक कुमार है दोनों साठोपूर के रहने वाले हैं अन्य कुछ अभ्यूप्ते वो फरार हो गया है उनकी गिरफतारी के लिए उन्हों करवाई कर रहा है एक गातियार में लाइक निदी बिहार थाना की पुलिस के द्वारा 22 चार 2023 को थाना चेतर में पहाड़ी पहलपूरा के पास एक बंबिस्कोट की धड़ना पर्तिविदित होई थी पापू मलिक है उनके यहां छापामारी की गई जिसमें पापू मलिक को गिरफतार किया गया और उनके पास एक लोड़ेट देशी कट्रा एक जिन्दा कार्थूस और तीन मैगजीन की बरामदगी होई है गिरफतार अभी उपसे हम लोग अभी घराई से पुछताच कर रह है दूसरी सिच्छक का अफरंगा मामला है दीपनेगर ठाना छेत्र के समस्ती ग्राम से दस तारीक को शाम में इस बीम एकडमी के संचैनक है बालमी की कुमार पटेल उनका अफरंग हुआ था दीपनेगर ठाना में उनकी पत्नी के द्वारा अफरंग की प्रात्मी की दरजी कराई गए इस कांड में टीम बना कर अनुसंधान प्रारंग के आगिया पुलिस के दविश के कारण जो अफरित हैं बालमी की कुमार पटेल उसको अफरताओं ने मुक्ट किया है इस घटना में पैसे का लेंदेल तथा जमीन संबंदी खरिद विक्री के बाद की घटना पर्थम दृष्टिया परकाश में आई है पुलिस के द्वारा जो कर दो में आई है